हेदा लावीज, हाओ वर यू वाल जब भी हम पूरा दिन कम्प्लीट कर लेते हैं, रात को सोने जाते हैं तो ये चीज रोज करा करो अपनी लाइफ के ब्लॉकचिस को क्लियर करने के लिए अपने घर के बाहर जाना आप अपनी बालकनी में जा सकते हो, आप अपने टेरिस पे जा सकते हो या अपने घर के गेट पे ही खड़े हो सकते हो और नॉर्मली अपने घर पे, इवन आप अपने घर के मंदिर में भी जा सकते हो आपको वहाँ जाना है, बस माँ खड़े होना है और आपको उन सारी चीज़ों का gratitude करना है जो आज आपकी दिन, पूरे दिन में हुआ example आज आज आप बहुत अच्छे होटल में खाना खाने काया आज आपने बहुत अच्छी शॉपिंग करी आज आपने बहुत अच्छा food खाया आपने कोई बहुत अच्छी जगा घूम कर रहा है अपने friends के साथ और होगी वो बहुत सारी चीज़ों का gratitude करना है हो सकता है उस दिन कुछ चीज़े बुरी भी हुई हो उस दिन कुछ चीज़े खराब भी हुई हो तो उसको लेके आपको बोलना है sorry बट मैं चाहती हूँ आगे जाके ये चीज़ बहुत अच्छी blessing में convert हो जाए और उसको एक lesson की तरह अपनी life में लो उसके बाद दो मिनिट के लिए you have to do हो अपोनो पोनो prayer जिसमें आप बोलेंगे I am sorry, please forgive me, thank you and I love you I am sorry, please forgive me, thank you and I love you ये prayer आप अपने God को, अपने universe को, पुरे ब्रह्मान को बोलते हो उन चीज़ों के लिए जो आप से गलती हो गई पता नहीं चला बस गलती हो गई और आगे जाके हम बुरे कर्मना फेस करें उस चीज़ के लिए आप सारे blockages remove करते हो इस prayer को बोलना है एंड में thank you, thank you, thank you बोलेंगे और फिर बस सोने चले जाना है ये prayer बहुत magical prayer होती है हो अपोनो पोनो prayer जो blockages को खदम करती है life में blessings को लेकर आती है और unexpected, you know इतने अच्से changes होने लग जाते हैं लाइफ के अंदर जो हम कभी सोच भी नहीं सकते हैं बहुत magical prayer है इसको try करें अपनी life का एक part बना लीजे कि नहीं इसको तो रोज करना ही करना है घर में चोटे-चोटे बच्चों को भी इसको कराईए आपके घर में जो लोग है उनको भी ये prayer बताईए ये बहुत magical prayer है किस दिन, किस मिनिट, किस सेकंड आपके life में miracles होने लग जाएंगे ये आपको भी नहीं पता चलेगा आज के वीडियो के लिए इतना ही में ते है नेक्स वीडियो में तब ते के लिए भी हौज़त है स्टे हापी राधे राधे और हाँ राध को नौ बजे आ रहा है astrology और love of attraction का क्या relation होता है तो उसको देखना बिल्कुल भी ना भूले राधे राधे